हेलो स्टूरेंट्स वेलकॉम हेल आगेन और माई चैनल जानकारी हित मैसल्फ हित अभिलाशी शर्मा अज़ा पागल करांगे प्लस वन लेवल दे अकाउंटेंसी दे वीचे बहुत इंपॉर्टेंट क्वेशन्स जो स्टार्टिंग दे वीच जो अकाउंट से पार्ट्स ने प्रेक्टिस कर सकते हैं कि जर्नली इस टाइप दे क्वेशन्स होंदे नहीं आओ सब तो पहला फस्ट क्वेशन दा आर्ट ओफ रिकॉर्डिंग आल बिजनस ट्राइक्शन इना सिस्टेमेटिक मैनर इना सेट ऑफ बुक्स इस काल्ड मतलब सारे जिनने बिजनसमेन ने कार प्रेक्शन ने स्टूरेंट्स फस्ट आप्शन एस अकाउंटिंग बी ऑप्शन इस बुक्किपिंग सी इस लेजर ती इस नन अफ दीज जस्तिंग सोचो अपना टेस्ट है आजे है सोचो यस आई थिंग तुसी सोच लिया होना ते तोड़ा आंसर की होना आओ देखें आ तो बुक्स ओफ अकाउंट्स होंदी आने बिजनस ट्रंक्शन जिस रिकॉर्ड किता जानता है उदे विच जिस सिस्टेमेटिक मैनर टांग देनाल असी बुक्स दे विच रिकॉर्ड करते हैं उस कल आनू असी बुक्किपिंग कहनने है मेरे काल तोड़े दो या चार नंबर दे हिसाफ देनाल हर क्वेश्चन है और इच और एफ ब्री क्वेश्चन है डू माक्स अपने दो नंबर इस तो काउंट करने शुरू कर दो हर क्वेश्चन तो बाद विचे भी पॉसिविल्ट है कि तानों ओ एमार शीर्स मिल देने स्टूडेंट्स मालों साड़ा ओप्शन ने थे बी सी ताफ फर्स्ट क्वेश्चन से का बी जड़ा है इस तरह जड़ा सर्कल बने अगया है उन्हों तुसी पूरी तरह शेड कर देना है ब्ल्यू जा ब्लैक हो देनाल ओ तुसी बैटर जान दें क्योंकि प्लस वान लेवल तक स्टूडेंट्स डिफरें इस तरह देनाल जाई OMR शीट होई ता तुसी इस तरह पूरा सर्कल प्रापर शेड़ करना है अदर्वाइस तुसी आंसर शीट दे होते भी उन्हों मेंशन कर सब्लिया तो स्टूडेल अग्यवाद सेकंड क्वेशन दो प्रसेस ओफ रिकॉर्डिंग क्लासिफाइं और सम प्रववारी लेन देननों रिकॉर्ड करना श्रेणी वंद करना अते संखेप करंदी पर के राणू की कहा जानता है दिर और फोर ओप्षन अगेंस वन इस ए बुक्किपिंग बी अकाउंटिंग सी जानलाइजिंग डी नन ओफ दीज यस तुरेंट्स सोचना शुरू को र कि यह अकाउंटिंग दा आंसर जो तो इक पर ही रिकॉर्ड करने हैं उस कलानों वसी बुक्किपिंग कहने हैं रिकॉर्ड करके उधी प्रॉफर रिकॉर्डिंग क्लासिफाइंग समेराइज ते एनलसाइज कर लेना बिजनस ट्राजेक्शन नों ताकि बिजनस दी फाइन पूल ले जो तुसी प्रापत कर चुकियो नहीं का नेक्स्ट ट्राइम कदे हुजा क्वेशन आंदा है मैंनू पता है शूर हों कि तुसी यह घल्दी कदे नहीं करोगे नेक्स्ट क्वेशन कैश गुड्स और एसेट्स इनिवेस्टर वाइदा प्रॉप्राइटर इन अशर्स ने काल ट्रक बगएरा बिजनस दे विच जेकर लगाय जानते ने ता उसनू की कहनते ने स्टुएंट्स अगें दिर आर फोर ओप्शन्स ए प्रॉफिट बी कैपिटल सी फिक्स्ट अशर्स दी नन अफ दीज यस तींग सोचो जल्दी यस कम ओन मेरे खाल तो नू अशर्स दे विच जो भी रखम बिजनस लगाया जानते उन्हों सी कैपिटल कहने हैं स्टुएंट्स नेक्स नुबर फोर बुक किपिंग इस एन बुक किपिंग की है इस एन आर्ट असाइंस बहुत और नन अफ दीज मेरे खाल तो नूं क्लीर होना के बुक किपिंग आर् और भी है और आर्ट विए थे साइंस भी है समझ लग गया आर्ट किसे प्रिंसीपल्स नो अपलाई करना इक सिस्टम है मैनर है उसनों असी आर्ट कहने है ते साइंस होन दा है गुरूप ओफ प्रिंसीपल्स विचा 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 आप्लीकेवल आल्मस्ट इन आ फोल recipe बाख सारे principles नहें जड़े सारे गिते लागु हों देने स करके science है कि वह principles हर कोई लागु नहीं कर सकदा ओजरी कोई particular skill चाहिंदा उस skill नों सी art करने है so bookkeeping art वियाते science next question students is the person firm or institution who doesn't pay the price in cash for goods purchased for the services rendered received is called ओह व्यक्ति फर्म जा संसा जो खृदेवे समान जा प्रापत कितेगे या सेवामा दे लई कैश दे रूपच पेमेंट नहीं कर दी बिजनस नू ओह व्यक्ति या संसा बिजनस दी की बन जन दी है उसनों सी की कहने है डाटर्स प्रोप्राइटर क्रेडिटर्स और नन अफ दी त्या आननल सोचो जल्दी सोचो यास आई थिंक तुसी सोच लाएगा आउ अपा को चेक करीए आंसर इस एड़ेटर त्या आननल सोचो ड़ेटर्स कोन हों देने जिना तो उसी पैसे लेने ने पर्सन हो ओर टू बिजनस जिना ने बिजनस दे पैसे देने उन व्यक्ति फर्म जा कोई संस्ता जिसने बिजनस तो वस्तुआ जा सेवामाद अपराप्त कर लीगा पर कैश पे नहीं की था एदा मतलो व्यक्ति जा संस्ता बिजनस दी की बाँजेगी डेटर clear? next question the thing which is purchased and sold in business is called और in which business deals in ओहो वस्तुआ जेडियां कोई ववारी या business खरीद दे ते बेचंदा काम कर दे या सी कैसे दे इन विजनस देल्स देल्स जिस्दा कोई वपार वपार कर दे जिनना वस्तुआ रणों की कहन देने answer is A. Stock B. Purchases C. Goods D. Sale यास सोचो जल्दी सोचो think about it यास एरे खल तुसी सोच ले answer is C. Goods यास गुड्स की उन्दियांने सारे नुपता इन विजनस देल्स हैं जिस्दे तुसी वपार कार दे जिनना चीजन दा उन्होंसी गुड्स कहने हैं कपड़े दा वपारी है ता कपड़ा की और गुड्स कोई कारां दा वपारी है ता कारां की नहों दे वास्ते गुड्स आंसर की एकुड्स आंसर इस बी फॉल्स कैश्ट फिक्स एस्ट बिजनस दी नहीं हों दी कैश करांट एस्ट हों दी है सारे नूपता है आओ गे वदी आपकुड्स एक्जाम ची जनरली है ज़ो फाइनल अग्जाम है वह फाइनल पॉसिविल्टी हों दी है ता इस सेलरी लेट साइड राइट साइड वॉचर्स कॉलम बीदे वीचने सॉस डाकुमेंट क्रेडिट एशर्स एक्सपेंसिज डैबिट असी इन्हानों हुन मैच करना है पसकेड़ा कॉलम की दिना बेस्ट वे नाल मैचबल हो सकता है मिरे खाल तुसी सारा सोच लिया होना आओ इन्हानों मैच करके देखिए साही आंसर की लिए यह स्टूनेंट्स जिटी बिल्डिंग है वो बिजनस दी एक एशिट है इस करके जो सी आंसर एशिट है वो बिल्डिंग नाल मैच हो रहे हैं सेलरी मीज बिजनस दा अक्सपेंसिज है और डी ऑप्शन दीता वैसी साठे देविट साइड होंदी है इस करके डेविट नों लेफ doetर मैच कर रहे है है राइट साइड कीसे भी लैसर अकाँन्ट ही डिडिट साइड होंदी है इस करके भी जड़ा ओपशन क्रेडिट थाओ एदिनल मैच हो रहे है ते वोचर्स की होंदे ने कीसे बिजनस दे लई सोस डाकूमेंट हों देने वो साथे खोल ए ओप्शन सी ए सी होदे आंसर मेरे खाल तोड़े आंसर भी ठीक होंगे क्लियर आओ गे वह दिया स्टुटेंट्स नाइंथ कोईशन वीच अफ़ फालिंगी इस एंटर इन कैश बुक एना चो के डी चीज नों असी किस लेन देन नों सी कैश बुक दे बीच एंटर कर दें नमबर ए ओप्शन है ओप्शन है ओणली कैश ट्रांजेक्शन ओणली क्र तो उसी आंसर भी सोच लाएगा आंसर देखिए आंसर इस ओनली कैश ट्रांजेक्शन स्टुटेंट्स तो अनुप बता है के कैश बुक एक सबस्ट्री बुक से रूप दे विचे कैश बुक दे सिर्फ ओही ट्रांजेक्शन दिखाने है बिजनेस जो केवल कैश नेचर द इस पाल ओहों कैश बुक जड़ी पैटी एक्सपैंसिस मतलब समाल अक्सपैंसिस नों दिखान ली बनाई जान दी है उसनों की कहन देने आप्शन ए सिंपल कैश बुक बी पैटी कैश बुक सी ट्रिपल कॉलं कैश बुक दी नन ओफ दीज ठींक अबाउट इट सोचो मेरे लिखालта उसी क्लेर होगे इस दे बारे आओ इदा आँसर आंसर इस टैटीका उसी पैटी कैश बुक एथे किस बुकर निया पैटी केश बुक आओ अगे वहरा जो cash book single column में जिसकला cash वाला column हों रहे है वो हमेशा की show कर दिया debit balance B option credit balance debit or credit balance none of these सोचो ज़रा जल्दी cash book दा key balance हों दे है जल्दी सोचो हमेशा जड़ी single column हों रहे जिसके सरफ cash दी column हों दिया है मेरे खालतों से सोच ला होगा होगे वदी answer is debit balance जिना दा debit balance ही होना दे नंबर वद्धे चले जा रहे ने त्यानाल अपने नंबर एड़ कर दे चले जाओ ते बाच अपना score करके देखियो किते पहुंचके एक गल जाद रुखो students cash दा कदे भी credit balance नहीं हों दा cash book दा जो single column cash book हों दिया हो cash column दा मतलब ही एक तरह दा cash account है business cash किनना है और negative नहीं हो सदा zero ता हो सकता है हमेशा दा credit balance नहीं हो सदा कदे भी हमेशा cash book दा गड़ा balance हों दा if there is any debit balance clear अगला question laser posting is done on the basis of जदो वासी different type of laser account बनाने है उससे posting किस अधारते कीती जान दी है is on the basis of journal book a option b substrate books c what a and b d none of these सोचो जरा laser दे वीच पोस्टिंग किस चीज तो किती जान दी है journal तो substrate books तो दोना तो या none of these मेरे खाल दूसे clear हो गए होंगे आओ आँ आँ देखिए question दा answer है both a and b students journal तो भी laser posting हो जान दी है जिते बिजनस से substrate books लगिया हो याने ता substrate books तो भी laser दे वीच पोस्टिंग हो दी है so answer is both a and b both a and b दा मतलब की हो गए journal ते substrate books दोना दे वीचों ही laser दे वीच पोस्टिंग हो सकती है next question question number 13 capital account represents dash account in business जो पुझी खाता हों दे बिजनस दे वीच कारोवार दे वीच और dash दे खाते नों दुरसान दे किसदा खाता हों दे हो किसदा account हों दे options are four one a is owners account b banks account c suppliers account d none of these इना चो कोई भी नहीं oh मुश्किल दोड़ा ते आनल सोचो business दे वीचे capital कौन लगां दे किसदा खाता हों दे मेरे खालतों सी समझ गया होंगे मैं hint दे चुके है answer चेक करिए answer is owners account owner हों दे मालक business दे वीचे capital invest कौन करता है business दा मालक so capital account दोड़ा हों दोड़ा हों दे वैसे भी personal account है ते उसी owners account कहने है क्योंकि capital account असर्च business दे मालक दा account हों दे हो जड़ा उसने पैसा invest कीता हों दे सारा नो पता है न capital की हों दिया the amount invested by the owner in the business is known as capital पुंजी next question 14th question which of the falling is not the basis of accounting system accounting system दे अलगला दे असी न जो पहचानन है क्यड़ा बेस नहीं है इधर ही तो आनो knowledge होनी चाहिए कि accounting system दे base कड़े कड़े ने जड़ा odd one होएगा और नहीं होएगा चार option ने A is cash basis B is hybrid basis C is accrual basis D is payment basis सूचो tough है ना थोड़ा जा yes जो सड़े को ठीरी base of accounting हों दे है उस दिना related concepts ने है students ते आनना सूचो cash, hybrid, accrual और payment basis समझ गए होगे तुसी आओ आन्स दे करिये answer is payment basis D yes बल्कुल सही है त्यान रखो उन अग्ये नो जो दों भी कोई हीजा question अन्द है याद रखो जो accounting system ने जिस दे base दे होते account त्यार किते जाने रहे हो generally तिन base ने one is cash base hybrid base accrual basis सानो ने पुछा सी जड़ा base नहीं है that is payment basis जे ओड है चारांदे बीचो तिन नो ही साढ़े को base ने basis of accounting system ओ तिन नो ही नहीं है cash, hybrid and accrual based next question question number 15 what is a full fund of GST बटा simple question है तो नो आन्दा होएगा A option is general service tax B option is great sales tax C option is giving source tax D option is goods and services tax सोचो जल्दी जड़ा सारे लगदा है कि जिकरा सी full forms दी गल करी abbreviated रूप सारे दा GST ही लग रहे है पर तुसी सोचने exactly GST दा रूप की है की नाम है दा full home तो एट्स मेरे खाद तुसी सोच लाएगा answer is goods and services tax जीना दा भी ये answer है they are absolutely right दो नमबर हो एड़ कर लो सी in between पहुंच चुक है हो सोचो थोड़े नमबर के नहें बहुंच चुक है एक साइट दे नोट कर दे जा जाओ next question question number 16 what is the full form of COGS COGS दी full form किया है cost of goods sold A option B option is concept of goods and services C option is cost of goods service D option is all of the work एक बज़े दा students लग रहा है confusing कि तिन्नों ही नहीं हो सकते ने क्योंकि सारे हैं COGS था abbreviated रूप बढ़ रहा है पर तुसी सोचो ज़रा है कोई option हो सकते है या लोग था सारी लग रहा है सोच ले आ आओ answer देखिए students answer is yes clear आओ देखिए answer की है answer is cost of goods sold yes COGS थी जो short firm जिन्हों सी लिखे है abbreviated रूप ओधी full firm की है cost of goods sold जो वस्तुआ वेशी हैंने उन्हों थी लागत किन्नी आई next question yes 17th question what will be the value of gross profit क्या आनना if the sale rupees 2 lakh COGS जिसनों मैं हुने कीता है cost of goods sold 1 lakh 50,000 opening stock 20,000 त्यान ना असी gross profit करने sales तुसी वस्तुआ दी 2 lakh दी कीती ते लागत किनी आई यसी 1.5 lakh opening stock 20,000 बाजिता है तब business नो profit किना है सोचन वाली गाल है gross profit is it 70,000 50,000 30,000 और 3,30,000 सोच तो जरा थोड़ा time दो अपने अपनों calculation करके देखो मेरे गल सोच ले होईगा आओ अगे बदी answer की यहते कारण भी देख रहे है yes student सोचो yes answer is 50,000 समझो मेरी गल जो gross profit होंदा है gross profit होंदा है हमेशा त्यान रुखो यह होंदा है sales minus cost of goods sold opening stock दा है था यह थे कोई relation नी क्योंकि दोनों चीज़ां सानू बताने या था सानू cost of goods sold calculate करनी पहन थी cost of goods sold already देती भी है जोनों असी 2 लख दे भी चोंँ 1.5 लख माइनस कीता answer is 50,000 that is a gross profit जेकर cost जादा होवे sale cut होवे फिर loss होजन दे भी थ्यान रख्यो next question next is question number 18 the left hand side of an account is known as किसे laser account दी जोनों मैं account दी कल कर रहे था laser account दी left hand side किडी side हों दी is it credit side debit and credit side B option C is debit side all of the above मेरे वाले question सारे बच्चा नूँ आंदा हुएगा सारे students properly नूँ जान देने फिर answer check करिए match करिए left hand side is the debit side of any account जो सी laser account बना दे है सारा नूँ बताएगा इस तना T account जो ये left hand side है A हमेशा debit side हों दी है याद रख्यों इस चीज़ नूँ Yes C is the debit side is the option correct answer is this दो नंबर हो राइड करो आपके वरी 19th question Purchase goods from Jashandeep Rs. 50,000 at 10% trade discount Posting will be made in Jashandeep's account with Jashandeep दे account दी बिच किस side ते posting किते जाओगी ते किन्ने ना लगीती जाएगी ते आननल सोचियो Goods purchase कीतिया ने Jashandeep तों 50,000 दिया 10% trade discount है 4 option ने Debit side with 50,000 Credit side with 50,000 Debit side with 45,000 D credit side with 45,000 सोचो जरा Students calculation करके देखो जो तों इसे question आए रफ जो working note type बनाके देखो तो आनूं clear होगा एदा answer आओ चेक करिये दा answer एदा answer क्यों है क्यादा answer Yes, answer is D credit side with 45,000 आओ एदा कारण समझे ते आननल समझो Goods purchase कीतिया जेशन दीप तों 50,000 जिस जो जो तों सी 50,000 दा 10% trade discount calculate करके देख्या ओ आया 5,000 ता net purchase है ओ किने दी होई है 45,000 50,000 जो 5,000 माइनस किते 45,000 ता credit purchase है क्योंकि जेशन दीप दा नाम दीता गे journal transaction की होगी entry की होगी purchase अकाउंट दाए वे टू जेशन दीप से अकाउंट हुन ते आननल समझो तो जेशन दीप नू credit कीता गे ता जेशन दीप दे account दे विचे credit side दे amount की ना आएगा 45,000 clear एही कारने D option is the answer credit side with 45,000 जेशन दीप दे अकाउंट से एननी posting होएगी by purchase show करके clear आओ होगे वजिए student question number 20 sold goods for cash of MRP 20,000 MRP होदा है maximum retail price जो वस्तों दे पर लिखिया गया है goods sale कीती आने cash sale कीती आने at 10% trade discount and 10% cash discount posting will be made in discount account with rupees discount कि ना आएगा जड़ा सी show करना है क्या नाल एदली cash discount trade discount concept दिमाक्स होना चाहिए है कि trade discount नो असी books दे विचे दिखान दे नहीं हागे सिरफ calculation करन दे लिए होंदा है net amount cash discount नो books दिखाया जाना है एदा मलो discount account दे cash discount दे वारे पुछ रहे है कि किना दिखाया जाना है options are 4 rupees 1800 on debit side rupees 1800 on credit side B option C option is rupees 2000 on credit side D option is rupees 2000 on debit side आओ students मेरे खालतों सी सोच ला होएगा हूं तक tough fact question एह होजे question exam time भी लगवान देने calculation करके देखनी बेंदी है आओ देखिए answer की यदे reason की यदा yes students answer is rupees 1800 on debit side answer is A क्यों आया है यदा reason समझो MRP 20,000 maximum retail price है जे उस्ते यसी 10% trade discount calculate करिए यह ओ आया 2000 एदा मनलब 2000 trade discount minus करनतों बाद जो वस्तु दा sale price रह गया sale ever price ओ बनिया 18,000 18,000 ते आगे cash discount जो वस्तु sale किती 10% अलाउड गया 1800 एदा मनलब net sale price किनेच sale किती है 18,000 चो 1800 जो cash discount है minus कीता value आगी 16,200 उन एदी general entry की वनी students ते आणुआल समझो जी आसी सही answer नों समझना है cash account debit because cash is coming in the business आसी discount allow कर रहे है जदों sale कीती है customer नो discount account with rupees किना आएगा 1800 आएगा ते debit side ते आएगा क्योंकि discount debit कीता गया इस transaction दे orderly it is a loss discount allowed clear next question student 21st question है what would be the missing amount in below equation equation दिती भी है aster's minus capital is equal to libelty a sign of interrogation है capital the value 15,000 libelty is the value 25,000 aster's दी के नहीं होएगी हो यह पुछ रहा है सोचो easy है yes मेरे खाल तो सी जल्दी सोच ला होना a option is 10,000 b 40,000 c 15,000 d 25,000 आओ students एदे answer दे वार है तो check करिए तोड़ा answer बिल्कुल ठीक हो है का हो match करिए answer is 45,000 जिनना तक 40,000 है absolute जिनना दे दो marks ने की में आया सानू सारा नूपता है students basic जो equation है ओ है aster's is always equal to libelty plus capital उस equation जो ही equation 12 होई भी है aster's minus capital is equal to libelty capital जेदर minus इस side दे जाके algebraically सानूपता है capital का दी बन जेगी plus दी बन जेगी 15,000 जेदर minus है उदर जाके plus होया था किनना बन गया 40,000 answer B is the right choice clear next question students 22nd question है capital increases by पुंजी किस नाल वद्दी है option ने 4,000 बिजनस दे वीचे capital की में वाददा हुंदा है capital इतना नमबर A option है interest on capital B profit share C fresh capital investment D above all क्या आनल सोचो इना जो किड़ा ठांग है 4 दे वीचों जिस कानके capital वद्दी है सोचो जरा पुंजी जो business man ने लगाई है business interest on capital profit share fresh capital investment और और अब और ऑब और आनसर चेक करिए जो दूसरी सोचे है answer D above all इंट्रस्ट पूंजी ते व्याज होंदा है जे करो बिजनस दे विछ ही रहन दे है बिजनसमेंट विद्रा नहीं कर दा ता कैपिटल इनक्रीज होनी है सो राइट ऑप्शन इस अवाव ओल ए तिन्नों ही टांग ने इस question दे accordingly जिस करके capital increase हों दिया है सो राइट ऑप्शन इस दी अवाव ओल क्लियर सुरेंट्स 23rd question है विच इस नौट कॉंटर एंट्री इन कैश बुक उन सा नू पता होना चींदिया कैश बुक दे विच कॉंटर एंट्री की हों उन question की है पहला आप आपनों देखिए फिर समझाने है विच इस नौट कॉंटर एंट्री इन कैश बुक है ना चो केड़ी एंट्री कैश बुक दे विच कॉंटर एंट्री नहीं है cash deposited into bank cash withdrawn from bank cash paid to supplier none of these think सोचो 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 मेरे खाल दोसी सोच चुक होंगे आओ answer देखिए right answer is cash paid to supplier एंट्री नहीं है students एंट्री नहीं है जिदो cash paid to supplier एंट्री है फिर एंट्री आपन्सर था होई नहीं सकता सी right option is cash paid to supplier एंट्री नहीं है students और इंट्री जानकरी लिए मैं दसा contra entry हो होंदी है जो दो cash book दे विच को यहीं transaction होए जिस करके cash दे bank account दोनों इंट्री फैक्ट्री होनी transaction करके उन्हों contra entry करें देने ए ते बीच देखो तुसी cash deposit करा आगा जो दोनों contra entries ने इनों सी नाल शो किता जान दै contra entry स्पेसिफिकली होंदी है जो इक कोई cash मुक है सानूं पता है उस bank column भी है तां contra entry दोनों side दे उते effect कर रही होंदी है debit side दे भी cash वोग से credit side clear जड़ी यह cash pay to supplier है supplier नूँ cash pay करता है जिए जरफ cash थे effect पहर है bank थे effect नहीं पहर है इस करके contra entry नहीं है yes students 24th question a trial balance is a dash trial balance की है is it real account, nominal account, personal account list or statement of balances मेरे खाल एक question बड़ा असान है जिसने trial balance की है trial balance की है चारा दे बीचा आप्शन आपो right option चेक कर यह right option is D list or statement of balances वैसे भी trial balance दी definition ही है trial balance is a statement of balances अलग-लग laser account दे balances दी statement हों लिया मेरे खाल से पक्के तोड़े दो नंबर होगे होंगे आओ जल्दी ना लागे question number 25th suspense account is a dash suspense account की होंदे is it nominal account, A option B personal account, C real account D can be any of the above suspense question ही ही हो जयते question ने भी शक्क पैदा करता yes, student, सोचो जल्दी मेरे खाल दोड़ा answer दोजी सोच ले होना आओ देखिए दा answer की है can be any of the above dear student, suspense accounts अनुस्वारा नूँ पता है ज़्यादा trial balance match ना हो रहे होगे होते यूज़ कर देने, ज़्यार और nominal account भी हो सदा है, personal भी हो सदा है, real भी so D is the right option, can be any of the above next question student 26th question है, purchase of building rupees 50,000 charge to purchase his account building purchase कीती, 15,000 पे दी, purchase account नूँ show करती what is the type of error, गल्ती ता होगी ज़्यादा बिल्डिंग पर्चेज कीती है, building account debit होना चाहिना से असी purchase account नूँ debit करता है, इस question दे accordingly किस type दी error है, is it error of principle is it error of omission, B option C is error of commission, D is compensating error सोचो, चारो error, properly असी नूँ trial balance भी करती है तेरे activation of errors भी, किडी गल्ती है, किस type दी गल्ती है purchase सी building show करती, या इस तूँ सी सोच ले हो आँ answer देखिए, error of principle, सिधानते के गल्ती हो चुकी है क्योंकि सिधानते सी ज़्यादों building purchase कीती है it should not be treated as a purchase पर उने purchase नूँ दिखाता, building show होनी चाहिए सी it's a principle mistake, जिनूँ असी error principle कहें clear, next one goods worth rupees 1000 given as charity should be credited to 1000 पे दियां goods दांच दीती है किस account नूँ credit कीता जाना चाहिंद है सोचो जाँ, option कीने a charity account, b donation account, c purchases account, d sales account 1000 पे दियां goods, charity, मतलब दांच दीती हैं किड़ा account credit होना चाहिंद है सोच लिए तो सी answer answer is c purchases account yes, जो दों भी goods, charity, donation दे रूप दिती हैं जाने, या drawings दे रूप दे विच बिजनस में ले जन्द है उदों क्योंकि वो sale था होन दी नी पर business जो वस्त मा वहर चले जन्द है साटी किती ही purchase काट जन्द है purchase हमेशा debit होन दी है पर इनना cases दे विच पर्चेज की हो जन्द है पर्चेज की होन दी है मेशा credit एथे वैसे एंट्री बनां दे की वां जन्द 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 रहें outstanding salary is a dash for business outstanding होन दी है जिटी salary उसी pay नहीं किती pay करन योग बन चुकी है salary still due is a dash for business business दे लिए की है a option is expenses b income c asset d liability yes मेरे एक हले कोशन बड़ा असान है जाला सोचन्द जूरूरत नहीं को अन्वा answer आंदा होएगा answer is d liability क्योंकि देनदारी होचन्द है salary देन वाली है दिती नहीं है next question in case of purchase of goods from another state what type of GST is imposed technical nature दा question है जे GST details पड़े है नहीं इस चैनल ते GST दी आप पूरिया वीडियो जने तुसे उसनों देख साथ असी goods purchase किती है दूसरे स्ट तो उस्ते किस type दा GST लग गाए चार option ने a. output C GST b. input IGST c. outputs SGST d. none of these सोचो tough है सोच लेओ ना दुसी आओ आगे answer पेवल वदी है answer is input IGST एक गलते आन्रोख स्टूडेंट्स जदों भी goods purchase किती है जा दियाने चाहे state दे बीच होन जा state तो बारो हमेशा input GST लग जा हुन जेकर state दे बीच ही वस्तूगा नूँ खृद्या वेचा जा रहे ता उत्थे जड़ा GST लग दा है लास्ट क्वेशन है अजदा दोड़ा वीच अफ दा फॉलिंग इस नोटा सोर्स ओ डॉकुमेंट नहीं है इदली दो नूँ बता होना जिंदा है सोर्स डॉकुमेंट की होंते ने आप्शन की है एक कैश मीमो बी इनवाइस और बिल सी चेक डी लैजर मेरे खाल बड़ा असान क्वेशन लग रहे है क्योंकि इना नूँ देखके ही बुक्स दे बीच एंट्रीज होंदी है ने उस सारे डॉकुमेंट्स नूँ उसी सोर्स डॉकुमेंट कहने है इना देवीचों किड़ा सोर्स डॉकुमेंट नहीं है मेरे खाल अनसर बेलकुल सही होएगा डी लैजर अपने आप देवीची का बुक है अकाउंटिंग दी जो जर्नल तो लैजर साथी पोस्टिंग होंदी है सब स्थी तो लैजर सो पोस्टिंग होंदी है सो राइट ऑप्शन इस डी क्योंकि डी सोर्स डाकुमेंट नहीं है जदो कि कैश में हों इनवाइस एचेक सारे सोर्स डाकुमेंट नहीं क्लियर स्टिंग तो अड़ा टैस्ट बड़ा वदिया होएगा बड़े इंपॉर्टेंट क्वेशन ने इस रिलेटर ही क्वेशन ज आणिया उना दा इंसार बोलते जडिया अल्रेडी अग्जेस्टर वीडियो जने उना नू देखो इस चैनल नू सब्सक्राइब करो एंड शेर इत मोर आज मैक्सिम आल यू कैन तिल देन थैंक यू वेरी मॉच